मेरे प्यारे प्रधानमंत्री श्री नरेंद्र मोदी जी, आपको ladakh के बर्फीली पहाड़ों से नमस्कार। मैं अभी खारदुंगला, जो कि दुनिया के सबसे ऊंचे दर्रों में से एक है, वहां पर हूं। 18,000 फुट की ऊंचाई पर धूप बर्फ पर इतना चमक रहा है कि मेरी आंखें खोली नहीं जा रही है, मगर फिर भी दिन में तापमान माइनस बीस डिग्री है। मैं आपको ऐसे में सुनाने आया हूं ladakh के मन की बात। इस विषय पे जाने से पहले मैं आपको ये बता दूं कि पर्यावरण के क्षेत्र में आपने जो पहल किए हैं उसका मैं बहुत ही बड़ा प्रशंसक हूं। ऐसे वक्त में जब विश्व के अन्य नेता एनवायरमेंटल क्रिमिनल्स यानी कि पर्यावरण अपराधी जैसे नज़र आते हैं, उस समय आपने न सिर्फ भारत में बल्कि विश्व को नेतृत्व दिया पर्यावरण को संरक्षण करने के क्षेत्र में। मोदी जी, आप तो जानते ही हैं पर्यावरण के दृष्टि से ladakh कितना महत्वपूर्ण है। ladakh और हिमालय दुनिया के उत्तरी ध्रुव और दक्षिणी ध्रुव के बाद तीसरा ध्रुव यानी कि थर्ड पोल भी माना जाता है। तीन साल पहले ऐसे ही मैं आपसे जुड़ा था। उस वक्त मैंने आपसे ladakh के नाजुक पर्यावरण के संरक्षण की भीख मांगी थी। यूटी मिला इसके लिए तो वो बहुत खुश हैं, मगर यूटी के साथ जो जनजातीय लोगों को संरक्षण मिलते हैं, तीन महीने हुए आज से ठीक, और इसकी कोई घोषणा नहीं हुई। मगर अफसोस के साथ कहना पड़ रहा है कि तीन साल बाद आज ladakh की हालत पूछें तो नॉट वेल।
और नहीं तो कब मिलेगा? Sixth schedule, Sixth Schedule. और नहीं तो कब मिलेगा? Sixth Schedule, Sixth Schedule. और नहीं तो कब मिलेगा? और नहीं तो कब मिलेगा?
उन्हें चिंता थी कि ladakh के ज़मीन को, लोगों को, पर्यावरण को संरक्षण कहाँ से मिलेगी, जो कि पहले मिलता था धारा 370 से जम्मू कश्मीर के। मगर उन्हें ये भी मालूम था कि ladakh की जनजातीय आबादी को भारत के संविधान में संरक्षण मिलता है। संविधान का अनुच्छेद 244 में सिक्स्थ शेड्यूल या फिफ्थ शेड्यूल के अंतर्गत शेड्यूल एरियाज घोषित होते हैं, जहां पर trible जनजातीय जनसंख्या 50% से ऊपर हो। अब ladakh में तो 95% से भी ऊपर जनजातीय लोग हैं, तो लोगों को पक्का विश्वास था कि सरकार उस माध्यम से संरक्षण देगी। और सरकार ने भी शुरू-शुरू में यही विश्वास दिया, आश्वासन दिया, वो चाहे गृह मंत्रालय हो या कानून मंत्रालय हो या जनजातीय मंत्रालय हो, सब जगह से, हर जगह से समाचार आया कि ladakh को सिक्स्थ शेड्यूल में लिया जाएगा। बल्कि मैं आपको बताऊं, जनजातीय मंत्री अर्जुन मुंडा जी ने खुद अपने आप एक पत्र लिखकर मुझे आश्वासन दिया, आप देख सकते हैं, कि हम लगे हुए हैं Ladakh को सिक्स्थ शेड्यूल में लेने के लिए, आप चिंता ना करें। तो मुझे विश्वास मिला कि अब Ladakh का संरक्षण होगा। मगर Ladakh के सभी लोगों की ये खुशियाँ दुख में बदल गई जब महीने बीत गए और उस बारे में कोई बातचीत नहीं हुई, बल्कि यहाँ तहाँ सुनने में आया कि Ladakh को अब सिक्स्थ शेड्यूल में नहीं लिया जाएगा। तो परेशान होकर Ladakh के लोगों ने फिर उन सर्दियों के कड़कती ठंड में प्रदर्शनियाँ करना शुरू किया। शुरू शुरू में छात्रों ने, फिर और संस्थाओं ने, और फिर जब उनसे कुछ नहीं बन पाया तो लोगों ने जाकर Ladakh के सबसे सम्मानित, सबसे वरिष्ठ और यूं कहिए Ladakh के राष्ट्रपिता, यहाँ पर लोग उन्हें भगवान की तरह मानते हैं, थुपस्तान छेवांग जी, उनके पास गए, उनको नेतृत्व देने के लिए कहा Ladakh का इस संरक्षण के बारे में।
संवैधानिक सुरक्षा, कॉन्स्टिट्यूशनल सेफगार्ड, यहाँ के बसने वाले trible और नॉन trible जितने भी पॉपुलेशन है उनको मिले, ताकि जिस मकसद से Ladakh के लोगों ने जिद्दोजहद किया जम्मू कश्मीर से अलग होके, हमारे लिए ऐसा सिस्टम दे जिसके तहत हम अपना फ्यूचर खुद निर्धारित कर सकें।
तो उन्होंने एक एपेक्स बॉडी बनाकर इस नेतृत्व का बागडोर संभाला। उधर कारगिल में सारे राजनीतिक पार्टियों ने अपने इख्तिलाफात ख़त्म करके एक गठबंधन बनाया, कारगिल डेमोक्रेटिक अलायंस। और इन दोनों संस्थाओं ने मिलकर सरकार से मांग करनी शुरू की सिक्स्थ शेड्यूल के संरक्षण के। और जब 2020 में Ladakh पर्वतीय काउंसिल, जिसे हिल काउंसिल कहते हैं, हिल काउंसिल के चुनाव हुए तो Ladakh के नेताओं ने केंद्र सरकार से कहा कि हम इस चुनाव में भाग नहीं लेंगे, बॉयकॉट करेंगे अगर सिक्स्थ शेड्यूल पर चर्चा ना हो तो। और इस पर फिर गृह मंत्रालय ने विशेष विमान भेजकर Ladakh के सभी नेताओं को दिल्ली बुलाया और वहाँ पर उन्हें आश्वासन दिया कि आप चुनाव हो जाने दीजिए, उसके बाद हम हर बात पर चर्चा करेंगे। और Ladakh के नेता बहुत ही विनम्र होते हैं, ये विश्वास लेकर वापस आए, उन्होंने चुनाव में हिस्सा लिया और बीजेपी को भारी बहुमत से जिताया।
देखने की बात यह है कि उस चुनाव में बीजेपी का सबसे बड़ा मुद्दा चुनाव मैनिफेस्टो में सिक्स्थ शेड्यूल में ladakh का संरक्षण था। यानी कि एक वादा किया गया था लोगों से कि अगर हम जीत के आएं तो आपको सिक्स्थ शेड्यूल का संरक्षण पक्का देंगे। ऐसा ही वादा जब संसदीय चुनाव हुए 2019 में, तब भी मैनिफेस्टो में पहले तीन मुद्दों में रखा गया ladakh को सिक्स्थ शेड्यूल में संरक्षण देना। यानी कि बीजेपी सरकार ने खुद वादा किया लोगों से एक बार नहीं दो बार कि हम आपको सिक्स्थ शेड्यूल देंगे, आप हमें चुनाव में जीतने का अवसर दीजिए। वो तो ladakh ने दिया, बल्कि मैंने खुद अपना मत बीजेपी को दिया, न सिर्फ हिल काउंसिल के चुनाव में बल्कि उससे पहले संसदीय चुनाव में युवा सांसद जामयांग सेरिंग नामग्याल के लिए। मगर फिर चुनाव के बाद कोई बुलावा नहीं आया सरकार की तरफ से। ले दे के जब बुलावा आया भी तो जब नेता वहां गए तो उन्हें बताया गया कि सिक्स्थ शेड्यूल पे आप बात ना करें और, अ, किसी भी मुद्दे पे कोई भी संरक्षण हम दे सकते हैं मगर सिक्स्थ शेड्यूल के अंतर्गत नहीं दे सकते हैं। ladakh के लोग इस असमंजस में हैं कि कैसे वो सरकार जिसने उनका 70 साल पुराना मांग यूनियन टेरिटरी का पूरा कर लिया हो और उसके बाद संरक्षण का पूरा आश्वासन भी दिया हो और फिर मुंह फेर ले, इससे उनका सरकार पर विश्वास उठता सा जा रहा है। तो आखिर क्या रहस्य है कि शुरू-शुरू में इतनी दिलचस्पी दिखाने के बाद धीरे-धीरे सरकार ने सिक्स्थ शेड्यूल पर बात करने से मुंह फेर लिया। ladakh के लोगों का मानना है कि ये बात शायद आप तक या AmitShah जी तक नहीं पहुंची होगी, मगर ब्यूरोक्रेसी के निचले स्तर पर औद्योगिक शक्तियों का, बिजनेस हाउसेस का असर आने लगा। वो नहीं चाहते थे कि ladakh के वादियों को, पहाड़ों को उनके शोषण से वंचित रखा जाए। वो तो ये चाहते थे कि यहाँ के हर घाटी में खनन हो, माइनिंग हो, उद्योग लगे, और ladakh के लोगों को इसी बात का डर था क्योंकि ऐसा ही चीन ने तिब्बत में किया। ladakh के जनजातीय लोगों का जीवन बहुत ही सादा होता है और ladakh में हालांकि पानी बहुत कम है, आसमान से तो लगभग 4 इंच सालाना नीचे आता है बारिश या बर्फ में। सिर्फ ग्लेशियर्स पर जीवन निर्भर करता है और लोगों ने उसी तरह से अपनी जीवन शैली बनाई है। 5 लीटर प्रतिदिन पे गुजारा कर लेते हैं। अब आप सोचिए, जब बाहर से लोग उद्योगों के लिए आएंगे तो उनका तो 5 लीटर तो उनके मूत्र विसर्जन को बहाने में फ्लश में चला जाता है 10 लीटर तक।
तो ये पर्यावरण उसे सह नहीं सकेगी, ये लोगों का डर है। और अभी तो ऐसे उद्योग आए भी नहीं हैं कि अभी से ही कई गांव पानी के कमी के कारण क्लाइमेट रेफ्यूजीज बनकर गांव छोड़ने को मजबूर हो चुके हैं। अब आप सोचिए, अगर सैकड़ों उद्योग लगे, माइनिंग हो, उसके धूल और धुएं से हमारे ग्लेशियर्स तो जल्द ही ख़त्म हो जाएंगे और यही तो यहाँ की जीवन रेखा है। पर्यावरण के अलावा Ladakh सैनिक दृष्टि से भी बहुत ही संवेदनशील है। अभी जहाँ मैं खड़ा हूँ, खारदुंगला नुब्रा का एक हिस्सा है, जिसकी सीमाएं एक तरफ पाकिस्तान से पश्चिम में, जहाँ सियाचिन ग्लेशियर है, और पूरब में गलवान घाटी में चीन से लगती है। तो यहाँ जितने भी जंग हुए, हर जंग में Ladakh के लोग सेना के साथ कंधे से कंधा मिलाकर डटे रहे हैं, सक्रिय रहे हैं। फिर वो चाहे 1948 में पाकिस्तान के कबाली सैनिकों के साथ जंग हो, या फिर 1962 में चीन के साथ, 65 में पाकिस्तान के साथ, 71 में फिर पाकिस्तान के साथ, और 1999 में जो कारगिल युद्ध हुआ, उसमें तो Ladakh के युवा युवतियां बसों में भर भर के पोर्टर का काम करने के लिए, हथियारों को ढोने के लिए, सैनिकों का मनोबल बढ़ाने के लिए घरों से पकवान बनाकर, कपड़े बनाकर युद्ध के मैदान में जाके निकल पड़े थे। और मैं ये कहूँगा कि अगर चीन अपने मिसाइल्स और फाइटर जेट्स पर गर्व करता है और पाकिस्तान अपने तोपों पर, तो भारत यहाँ के स्थानीय लोगों पर, जो कि भारतीय सेना के हर समय साथ रही है, ये जो खूबी है वो ना पाकिस्तान बयान कर सकता है ना चीन, क्योंकि पाकिस्तान में भी स्थानीय लोग उनके साथ नहीं हैं यहाँ सीमावर्ती क्षेत्रों में, और चीन में तो तिब्बत के लोग चीन के खिलाफ हैं, मगर भारत ही एक ऐसा देश है जहाँ एक बांध की तरह Ladakh के लोग बराबर खड़े हैं। तो चाहे जिस नज़रिए से भी देखें, हमें दिखता है कि Ladakh और हिमालय की संरक्षण में ही भारत की सुरक्षा है। तो Modi जी, इस बार जब Ladakh के नेताओं से Ladakh के संरक्षण पर बातचीत हो, तो वो ब्यूरोक्रेसी के निचले सतहों पर ना छोड़ा जाए, बल्कि उच्च स्तर पर। हमारी तो विनती होगी कि AmitShah जी, आप इसकी अध्यक्षता खुद करें और Modi जी, आपका आशीर्वाद हो।
और एक फैसला कुन नतीजा निकले। इस संदेश को और भी दृढ़ता से आप तक पहुंचाने के लिए और भारत और दुनिया की जनता का ध्यान ladakh के नाजुक जलवायु और यहाँ के ग्लेशियर्स, पिघलते हुए ग्लेशियर्स पर आकर्षित करने के लिए मैं खुद एक सांकेतिक अनशन पर बैठने जा रहा हूँ, जो कि 5 दिन का होगा। गणतंत्र दिवस
26 जनवरी से।
ये वो दिन है जब भारत ने अपना संविधान अपनाया था, जिस संविधान में भारत के लोगों की आज़ादी और यहाँ के जनजातीय क्षेत्रों की संरक्षण निहित है। और ये अनशन मैं घर की चार दीवारी के आराम में नहीं, बल्कि सड़क पर रात के सर्दियों के ठंड में बैठकर करूँगा, और वो भी लेह शहर में नहीं, बल्कि यहाँ खारदुंगला की ऊंचाइयों पर, जहाँ तापमान -40 तक जाता है, इन ग्लेशियर्स के साए में इनके साथ संवेदना जताते हुए दुनिया को एक संदेश देने के लिए करूँगा। और अगर इसमें से बचकर निकला तो आपसे फिर मुलाकात होगी, वरना अलविदा, शुक्रिया, नमस्ते।
प्यारे दोस्तों, आप भी मदद कर सकते हैं ladakh की इस संदेश को मीडिया और सोशल मीडिया में बांटकर प्रधानमंत्री जी तक पहुंचाने में।